हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता है कि हम जीव विज्ञान में पाठ एक जीवों में जनन अपने पिछले कुछ वीडियो में पढ़ चुके हैं। जीवों में जनन के अंतर्गत हमने जो टॉपिक पढ़ा है उसमें से प्रजनन क्या है, प्रजनन की भूमिका, प्रजनन के प्रकार पढ़े, जीवों की संख्या के आधार पर, और प्रजनन के प्रकार दो थे, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन को भी हमने अपने वीडियो में विस्तार से बताया है कि अलैंगिक जनन क्या है। लैंगिक जनन अलैंगिक जनन में थोड़ा सा उनकी परिभाषा के अंतर्गत हमने इनका अंतर लिया था और अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां पढ़ी थी। अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियों के अंतर्गत हमने पढ़ा था विखंडन। विखंडन दो प्रकार के पढ़े थे, द्विविखंडन, द्विखंडन और बहुखंडन। तो प्रमुख विधियों के अंतर्गत हमने पढ़ा था विखंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण, हमने कोनिडिया। हालांकि बीजाणु निर्माण के ही दो प्रकार हैं, मैं बता दूं, एक जिसमें बीजाणु धानी के अंतर्गत होते हैं और एक कोनिडिया के रूप में बीजाणु का निर्माण होता है। खंडन और लास्ट हमने बोला था कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन में हमने कहा था कि कायिक प्रवर्धन को हम अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक कायिक प्रवर्धन है। ओके, आज हम लेंगे कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन या कह सकते हैं कायिक जनन, इंग्लिश में कहते हैं जिनको वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव प्रोपगेशन। ये होता क्या है असल में, इस प्रकार के जनन में असल में पौधों का पुनरुद्भवन होता है, लेकिन बीजों के अतिरिक्त। तो इस प्रकार के जनन में पौधों का पुनरुद्भवन बीजों के अतिरिक्त पौधों के किसी अन्य कायिक भाग से होता है। याद रखिएगा, पौधे के कायिक भाग से बीज के अलावा, क्योंकि बीज जो होता है वो लैंगिक जनन द्वारा बनता है। तो हम किस प्रकार के इसमें ले सकते हैं, तो कायिक जनन के लिए उपयोग में लाए जाने वाले जो अंग होते हैं उसे प्रवर्ध कहते हैं, यानी प्रोपग्यूल इंग्लिश में कहते हैं। मान लीजिए गुलाब है, गुलाब के तने को हमने काट के ज़मीन में रोपित कर दिया, तो वो जो होगा कटा हुआ तना, उसको कहेंगे हम प्रवर्ध। कायिक जनन दो प्रकार के हैं, प्राकृतिक कायिक जनन, कायिक जनन जो प्रकृति में अपने आप ही हो जाते हैं। कुछ पौधे हैं जैसे पत्थर चट्टा है, पत्थर चट्टे के पत्ते पे अपने खुद ब खुद पौधे उगाते हैं। आलू हैं, आलू में आंखें निकल आती हैं, है ना, अंकुरणशील आंखें होती हैं, कलिका जिनको कहते हैं। इसी प्रकार से कई ऐसे हैं जिसमें रामबास, रतालू आप पढ़ेंगे, इन सब के अंदर भी खुद ब खुद कायिक परिवर्धन प्राकृतिक तौर से करने की क्षमता होती है जननांगों द्वारा। जननांगों द्वारा, बीज द्वारा मैं नहीं कह रही हूँ। ओके, जड़ों में भी होती हैं, जैसे जड़ों का मैंने बता ही दिया आपको, आ, कई अपस्थानिक जड़ें निकल जाती हैं और उन जड़ों से नए जड़ों का विकास होता है। जैसे उदाहरण डहेलिया ले सकते हैं, शकरकंद ले सकते हैं, इनके जड़ों द्वारा होता है। तनों द्वारा आप गुलाब ले सकते हैं, अरबी ले सकते हैं, आलू ले सकते हैं, ये सब उदाहरण हैं। ओके, तो कायिक प्रवर्धन कितने प्रकार का? दो प्रकार का है, प्राकृतिक और कृत्रिम। कृत्रिम मानव द्वारा करवाया जाता है अपनी सुविधा के लिए। तो कायिक प्रवर्धन दो प्रकार के, प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन और कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। ओके, कृत्रिम कायिक प्रवर्धन और प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन दोनों दो प्रकार के। प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन के अंतर्गत पादपों के जड़, तने, पत्ती, जननांगों द्वारा हम नए पौधों को बना सकते हैं, नए पौधे नए बना नहीं सकते, सॉरी, प्राकृतिक रूप से नए पौधे उगते हैं। यदि पादपों के जड़, तने, पत्ती या जननांग द्वारा प्राकृतिक रूप से नए पादपों का विकास होता है उसे प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन कहते हैं। तो जड़, तना, पत्ती के कुछ उदाहरण हैं जो आपके एग्जाम में आएंगे, उनको मैं लिखती हूँ। ओके, देखिए जड़ों द्वारा जो कायिक प्रवर्धन होता है, आ, कुछ काष्ठीय पौधों की जड़ें जो होती है प्ररोह उत्पन्न करती हैं और उनसे नए पादपों का विकास होता है। उदाहरण के लिए काष्ठीय, कुछ काष्ठीय पौधे में उदाहरण है आपके नीम, चमेली, शीशम। और कंदीय मूल उत्पन्न करते हैं कुछ पौधे और उनसे अपस्थानिक कलिकाएं निकलती हैं और उनसे नए पौधों का विकास होता है, जैसे शकरकंद। तो इनके उदाहरण बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, उदाहरण से ही प्रश्न बनेगा। ओके, दूसरा अपने पास है जड़, दूसरा है सॉरी पहला जड़, दूसरा तना। तने में भी आपको पता है, तने से यदि नए पादपों का विकास होता है तो तने में अलग-अलग प्रकार के तने होते हैं। प्रकंद का उदाहरण है अदरक, कंद आलू, सलकंद लहसुन, धनकंद अरबी, ऊपरी भूस्तर भूमि के ऊपर रहने वाले घास और अंतःभूस्तरी धनकंद, ऊपरी भूस्तरी, अंतःभूस्तरी में क्या होगा? पुदीना। पुदीना के पौधों को, पुदीना के पौधे के तने मिट्टी के थोड़े से नीचे जाते ही प्ररोह उत्पन्न करते हैं और नए पौधों का विकास होता है। भूस्तरीय जलकुंभी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है थोड़ा जलकुंभी, इसके बारे में आपकी बुक में एक टॉपिक दिया हुआ है जिसको मैं समझा रही हूँ, बहुत ज़रूरी है उसको समझना। देखिए जलकुंभी को बंगाल का आतंक कहा जाता है या इंग्लिश में कहें तो टेरर ऑफ बंगाल।
देखिए, जलकुंभी को भारत लाया गया था इनके सुंदर पुष्पों के कारण। इनमें पर्पल कलर के बहुत सुंदर से बैंगनी कलर के फूल उगते हैं और इनकी पत्तियों का आकार बहुत सुंदर होता है। तो भारतवर्ष में इसको लाया गया था इनके सुंदर फूल और पत्तियों के कारण। परंतु इसका अलैंगिक जनन इतनी तेज़ी से होता है और कायिक प्रवर्धन बहुत तेज़ी से होता है। बहुत तेज़ी से होने के कारण जलाशय में ये फटाफट फैल जाता है, बहुत जल्दी फैल जाता है, थोड़े से समय में ही जलाशय को ढक देता है। और जब ये क्या करता है, जलाशय को ढकने के कारण या कह सकते हैं जलाशय में जब उगता है तो जलाशय के जल के अंदर उपस्थित ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है, खींच लेता है, ले लेता है, जिसके वजह से उसके अंदर जितने भी जलीय जीव हैं, मछली वगैरह, वो मर जाते हैं। और मर जाते हैं तो पानी सड़ान सी बदबू ही देगी। तो यह एक खरवा, खरपतवार की तरह है, इससे कोई यूज़ नहीं है, ये खरपतवार की तरह है, इसके सुंदर पुष्प और पत्तियों के कारण ही इसको लाया गया था। परंतु ये इतनी तेज़ी से, सबसे ज़्यादा तेज़ी से वृद्धि कर रहा है जल में, और ये ठहरे हुए जल में मिलता है। याद रखिएगा, इसको कहते हैं वाटर हाइसिंथस, महाविपत्ति अथवा बंगाल के आतंक के रूप में जाना जाता है। याद रखिएगा, महाविपत्ति बंगाल के आतंक के रूप में वाटर हाइसिंथस या जलकुंभी को जाना जाता है। यह एक जलीय पादप है, बहुत तेज़ी से विकास करता है, एक जलीय पादप जो कि खरपतवार के रूप में जाना जाता है, और इसके पुष्प और पत्ती के सुंदर और आकर्षक होने के कारण इसको भारतवर्ष लाया गया था। परंतु यह बहुत तेज़ी से अलैंगिक जनन करता है, जिसके कारण थोड़े ही समय में यह जलाशय को ढक देता है और जलाशय से ऑक्सीजन को खींच लेता है अपनी वृद्धि के लिए, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की कमी होने के कारण जलीय जीव मर जाते हैं, मछलियाँ मर जाती हैं। और ये ठहरे हुए जल में होता है। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ओके, नेक्स्ट हम ले रहे हैं इसी में तने के बाद है पत्तियाँ। पत्तियों से भी प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन होता है, जैसे पत्थर चट्टा। तीसरा है पत्तियों द्वारा पत्थर चट्टा। पत्थर चट्टा के किनारों पे नए पौधों का विकास हो जाता है और वो पौधे परिपक्व होने के बाद, थोड़ा बड़े होने के बाद, थोड़ा सा बड़े होने के बाद पादप से अलग हो जाते हैं, मूल पादप से अलग होकर नए नए पौधे का विकास करते हैं। बिगोनिया के पर्णवृंत से होता है। ओके, चौथा मैं बता रही हूँ, आपकी बुक में नहीं है लेकिन जान लीजिए, जानना चाहिए क्योंकि कायिक प्रवर्धन और भी कई भाग से होता है। जननांगों द्वारा, जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन में उदाहरण है क्या? रामबास और रतालू, ये दोनों उदाहरण है। ओके, तो कायिक प्रवर्धन जड़ों द्वारा हो सकता है, तने द्वारा होता है, पत्तियों द्वारा होता है। इनके उदाहरण आपके बुक में बहुत इंपॉर्टेंट है, दिए हुए हैं, उदाहरण से ही प्रश्न बनते हैं या उदाहरण पूछा जाता है। आ, तने में भूस्तरीय जलकुंभी के बारे में पूछा जाएगा और पूछा जाता है वो भी बहुत बंगाल टेरर के रूप में आ, किस पादप को किस पादप को जाना जाता है ये पूछा जा सकता है, या जलकुंभी को आ, बंगाल का आतंक क्यों कहा जाता है ये पूछा जाता है। ओके, अब है हमारा कृत्रिम पाइक कायिक प्रवर्धन। कृत्रिम कायिक प्रवर्धन कायिक प्रवर्धन के अंतर्गत जो दूसरा है वह हमारा है कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। ये विधियाँ मानव द्वारा निर्मित है और इनका प्रयोग पौधों के वाणिज्य उत्पादन के लिए किया जाता है। और इनकी जो आ, कुछ प्रमुख विधियाँ हैं वह पहला है कर्तन यानी कटिंग। तने को काट के लगा दीजिए नया पौधा उग जाएगा, जड़ को काट के लगा दीजिए नया पौधा उग जाएगा, तो इसको कहते हैं कटिंग। दूसरा है दाब लगाना। दाब लगाना, टीला दाब, वायु दाब और रोपण, ये तीन प्रकार की विधियां हैं कृत्रिम के अंतर्गत। कर्तन में लेते हैं स्तंभ कर्तन। देखिए, किसी भी पौधे के स्तंभ का छोटा सा टुकड़ा काट लेते हैं। आ, काटने वक्त ये ध्यान रखना चाहिए, इसमें कुछ सावधानियां ध्यान रखनी पड़ती है कि उस प्रवर्ध की, उस कटिंग की लंबाई कितनी है, मातृ पादप की आयु क्या है और क्या रोपाई के लिए इसका सही वातावरण है, तो फिर उसको काट लिया जाता है। ओके, और कुछ पर्व संधियां तक काटा जाता है, एक या दो, और फिर उसको ज़मीन में उगा दिया जाता है, रोपण कर दिया जाता है और रोपित करने के बाद वो एक नई कलिका के रूप में विकसित हो जाती है, नई नया पादप विकसित होता है उससे। उदाहरण के लिए गन्ना, अंगूर, गुलाब, स्तंभ कर्तन। मूल कर्तन के अंतर्गत इस पौधे में भी यही करवाया जाता है, बस इनके जड़ों को काट के लगा दिया जाता है। उदाहरण के लिए नींबू, अमरूद, सेब, चेरी इत्यादि हैं इसके उदाहरण। मूल कर्तन के अंतर्गत भी कुछ चीज़ें ध्यान रखना ज़रूरी है। मूल के कर्तन को, कटिंग को ऊर्ध्वाधर लगाना चाहिए ताकि शीर्ष ऊपर हो और अपस्थानिक कलिकाएं आराम से फूट सके। अब ये दाब लगाना, दूसरा हमारे पास है दाब लगाना। दाब लगाने में पहला है टीला दाब। इस विधि में तने की किसी भी एक शाखा को जमीन में दबा दिया जाता है ध्यान से, ताकि एक से अधिक पर्व संधियां जमीन के अंदर दब जाएं और उसके ऊपर हम मिट्टी डाल देते हैं, जिससे कुछ समय बाद पर्व संधियों से अपस्थानिक जड़ें फूटने लगती हैं और उसे मातृ पादप से काट के अलग कर लिया जाता है, उसे कहते हैं टीला दाब। नेक्स्ट है वायु दाब। ओके, नेक्स्ट दाब लगाने के अंतर्गत है वायु दाब। देखिए, वायु दाब का मैं एक चित्र की सहायता से आपको वायु दाब समझाती हूँ नीचे। सपोज मान लीजिए एक पेड़ है, इसमें क्या किया जाता है, पेड़ के एक मोटे तनों को चुना जाता है और उस मोटे तने को छील दिया जाता है। ऊपर ऊपर का जो वलय है, छाल जिसे कहते हैं परत, उसको हटा दिया जाता है चारों तरफ से। हटा के उसके ऊपर गीली मिट्टी या गीली रुई या मॉस, ये सब इनमें से कोई भी एक चीज़ इसके ऊपर लगा दिया जाता है। गीली मिट्टी या गीली रुई को लपेट दिया जाता है इसके ऊपर और इसके ऊपर धागा लगा के पौधे के ऊपरी सिरे पर, पौधे के ऊपरी सिरे पर एक मटका टांग दिया जाता है। मटके के अंदर जल भर दिया जाता है और एक धागे को इस सहायता से, धागे की सहायता से इसके अंदर रिस रिस कर पानी आता है। अर्थात पौधे के एक मोटे तने के ऊपर का एक वलय हटा दिया जाता है, उसको गीली मिट्टी या गीली रुई से ढक दिया जाता है और ढकने के बाद जो ये ढका हुआ भाग है इसको गुट्टी कहते हैं। और ऊपर एक पात्र टांग दिया जाता है, पात्र में नीचे छेद करके एक धागा बांध दिया जाता है इसके ऊपर ताकि बूंद बूंद करके इसमें पानी आता रहे। और कुछ समय बाद, चार से आठ सप्ताह बाद इसके अंदर अपस्थानिक जड़ें दिखाई देने लगती हैं और इस हिस्से को काट के निकाल लिया जाता है और मिट्टी में रोपित कर दिया जाता है। तो इसे वायु दाब भी कहते हैं और गुट्टी लगाना भी कहते हैं। वायु दाब या गुट्टी लगाना है, इस भाग को गुट्टी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है रोपण। देखिए रोपण में क्या होता है, दो पौधे लेते हैं, दोनों अलग-अलग पौधे। एक वो पौधा जो अच्छी किस्म का होता है जिसे कलम कहते हैं और दूसरा निम्न गुण वाला पौधा जिसे स्टॉक या स्कंध कहते हैं। ओके, तो कलम को स्कंद के ऊपर कलम को लगा दिया जाता है और रस्सी से बांध दिया जाता है इस प्रकार से कि उन दोनों का एधा यानी कैम्बियम संपर्क में रहे ताकि जल ऊपर नीचे आ जा सके। अच्छा, निम्न गुण वाला पौधा जिसको स्कंद कहते हैं वो जड़ के साथ जुड़ा हुआ होता है ज़मीन से। मान लीजिए आपके पास एक पौधा है, उसमें अच्छे आम नहीं आ रहे हैं, तो आप लेकिन आपको आ, कम समय में अच्छे पौधे भी, वो पौधा अच्छे गुण वाला चाहिए, तो उसके मान लीजिए अपने जड़ जड़ सहित जो पौधा जड़ लगा हुआ था उसका पौधा काट दिया और उसके ऊपर नए पौधे को डाल दिया। जो जड़ के साथ लगा हुआ पौधा है, जो स्थानीय पादप है, उसको कल आ, आ, उसको स्कंद कहेंगे और उसके ऊपर लगाई जाती है कलम जो कि अच्छी किस्म का होता है। ओके, और स्कंध और कलम को कसकर बांध देते हैं ताकि दोनों का एधा संपर्क में रहे। कुछ समय बाद दोनों की एधाएं जब जुड़ी रहती हैं तो उनकी कोशिकाओं का बार-बार विभाजन होता है, जिससे दोनों जुड़ जाती हैं और संवहन उत्तक आपस में संपर्क स्थापित कर लेते हैं, जिससे पानी जल आना जाना शुरू कर देता है और इस तरीके से नया पौधा उग जाता है। और यह विधि आर्थिक रूप से बहुत उपयोगी है। उदाहरण के लिए हम गुलाब ऐसे उगा सकते हैं, आम, अमरूद, सेब, आदि। रोपण की कई विधियाँ हैं, जैसे कि जीवारोपण है, फच्चर है, किरट है, कलिकारोपण है, लेकिन आपके बुक में इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो ये था हमारा कायिक प्रवर्धन। अब कायिक प्रवर्धन के उपयोग क्या है, कायिक प्रवर्धन के लाभ क्या हैं? देखिए, लाभ में सबसे पहला लाभ तो यही है, आपको पता है चूंकि कायिक प्रवर्धन हम पढ़ रहे हैं तो कायिक प्रवर्धन के आ, अंदर जो गुण होते हैं, वांछित गुण, तो जो वो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में बिना बदले हुए संरक्षित किया जा सकता है। तो वांछित गुणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी बिना बदलाव किए लंबे समय तक संरक्षित किया जा सकता है। अच्छा, चूँकि जो पादप है वो अलैंगिक जनन द्वारा हुआ है, तो अलैंगिक जनन के पादपों का गुण बिल्कुल हूबहू अपने पेरेंट के अनुसार होगा, यानी जनक के जैसा होगा, तो उनको टू कॉपी कहते हैं, कोई बदलाव नहीं होगा। तो इससे क्या होगा, यह प्रजनन नए पौधे के जो फूल फलों का विकास इससे शीघ्रता से होगा। और जिन पौधों में बीज का निर्माण नहीं होता, जिन पौधों में बीज का निर्माण नहीं होता, जैसे केला है, गन्ना है, यह प्रजनन विधि बहुत अच्छी है उनके लिए। तो प्रजनन ही, ये प्रजनन ही लैंगिक कायिक प्रजनन ही इनके क्या है, इन पौधों के लिए सही विधि है। और ये काफ़ी किफ़ायती है, इसमें श्रम भी कम लगता है और तेज़ी से विकीर्ण होता है, फैलाव तेज़ी से होता है पौधों का। तो चूँकि पेरेंट के अनुसार ही है, पादप संतति जो है वो जनक के समान होती है, तो उनके आकार की और आनुवंशिक गुण दोनों की दोनों जनक के समान होगी, तो पीढ़ी दर पीढ़ी गुणों का संरक्षण रहेगा। तो ये कुछ आपके लाभ थे। एक और लाभ लिख सकते हैं कि इस विधि द्वारा ऐसे पौधों को उगाया जा सकता है जिनमें लैंगिक प्रजनन की क्षमता समाप्त हो गई है या नहीं हो सकते। तो बीज नहीं होगा तो बिना बीज वालों को कैसे उगाएंगे? जरूरी थोड़ी एक पौधे का बीज से ही उगाया जा सकता, बिना बीज के भी हमने अभी पढ़ा, तो बिना बीज के भी उसको उगाया जा सकता है, जैसे घास है, गुलाब है आदि। ओके, तो ये कुछ इसके लाभ थे। हम अपनी अगली वीडियो में लैंगिक जनन के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, अलैंगिक जनन और कायिक प्रवर्धन के लाभ तो है, अलैंगिक जनन की हानियाँ क्या है, नुकसान क्या हो सकता है? देखिए, सबसे पहले दोनों का अंतर लीजिए आप। आप लैंगिक अलैंगिक जनन दोनों का अंतर पहले पढ़ते हैं, उससे आपको पता चलेगा नुकसान क्या है। ओके, तो हम लाभ तो पढ़ चुके हैं, हानि क्या है, तो उसके लिए सबसे पहले लेते हैं लैंगिक अलैंगिक जनन में अंतर।
तो प्रश्न क्या बनता है? लैंगिक अलैंगिक जनन में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखिए, अलैंगिक जनन में केवल और केवल एक जनक ही भाग लेता है, जबकि लैंगिक जनन में दो जनक भाग लेते हैं। अलैंगिक जनन में युग्मक का निर्माण नहीं होता, ना ही युग्मक संलयन होते हैं, जबकि लैंगिक जनन में युग्मकों का निर्माण भी होता है और युग्मकों का संलयन भी होता है। ओके, अच्छा, अलैंगिक जनन आपको पता है कि एक ही जनक भाग ले रहा है, तो इसमें उनके आनुवंशिक गुण जो होके उनमें विभिन्नताएं नहीं होती, आकारिकी और आनुवंशिक रूप से जनक के समान होती हैं संतति, परंतु लैंगिक जनन में ऐसा नहीं होता, संतति जनक के समान पूरी तरह से टू कॉपी नहीं होती और आनुवंशिक विभिन्नताएं उसमें मिलती हैं लैंगिक जनन में, जबकि अलैंगिक जनन में नहीं। अलैंगिक जनन जैव विकास में सहायक नहीं है, जबकि लैंगिक जनन जैव विकास में सहायक है। यह एक आ, सरल प्रक्रिया है लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन सॉरी अलैंगिक जनन एक सरल प्रक्रिया है और बहुत तेजी से होता है, जबकि लैंगिक जनन बहुत जटिल और धीमी प्रक्रिया है। ओके, तो अलैंगिक जनन मैंने पहले ही वीडियो में बता चुकी हूँ कि इसमें शैवाल, कवक और अधिकांश पादप और निम्न कशेरुक भाग लेते हैं या निम्न वैसे प्राणी भाग लेते हैं जिनके शारीरिक संगठन निम्न है, जबकि इसमें उच्च किस्म के वर्टिब्रेट कशेरुक जंतु भाग लेते हैं या उच्च किस्म के कशेरुक जंतुओं में लैंगिक जनन संभव होता है, या जिनके शारीरिक संगठन जटिल होता है, या उच्च किस्म के कॉडेट और नॉन कॉडेट जंतु में लैंगिक जनन संभव है। तो अलैंगिक जनन का नुकसान क्या है? देखिए, सीधी सी बात है, अलैंगिक जनन में जैव विविधता नहीं पाई जाएगी, संतति में विभिन्नताओं का अभाव होता है इसमें, इसलिए जैव विकास में सहायक नहीं है, तो जैव विकास इसमें होता नहीं है। अभी जस्ट अंतर में मैंने बताया है। दूसरा है, एक ही स्थान पे एक से अधिक जीव एक ही प्रकार के अगर जन्म ले लेंगे तो प्रतिस्तर उनमें प्रतिस्पर्धा शुरू हो जाएगी पदार्थों के, खाद्य पदार्थों के लिए। तो एक ही स्थान पे जीवों की अधिक संख्या पोषक पदार्थों की कमी उत्पन्न कर देगी, जिससे प्रतिस्पर्धा, जो कि प्रतिस्पर्धा का कारण पड़ जाएगा। और सीमित स्थान में जीवों की बड़ी संख्या जीव के स्वास्थ्य को प्रभावित करेगी और स्वास्थ्य यानी कि हेल्दी चीज़ उत्पन्न नहीं होगा। ओके, तो आज के लिए कायिक प्रवर्धन में इतना ही। आ, हम अपने अगली वीडियो में अ तो हमने अलैंगिक जनन पढ़ लिया, अब अपनी अगली वीडियो में हम लैंगिक जनन के बारे में पढ़ेंगे, जीवन की प्रावस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे, क्या होती हैं। और आज के लिए इतना ही, thank you.